दोस्तों, अगर आपके फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम हो गई है नया नया आपने फ़ोन लिया था तो बहुत ही तेज बजता था, लेकिन जैसे जैसे पुराना हो गया तो इसका जो साउंड है वो एकदम कम आने लग गया है, बहुत ही स्लो हो गया है, एकदम सुनाई नहीं दे रहा है। तो आज दोस्तों इस video में मैं आपको तीन ऐसी खुफिया सेटिंग बताऊंगा जिससे अगर आप अपने फ़ोन के स्पीकर में कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का यही पुराना स्पीकर दोस्तों एकदम डीजे जैसा आवाज़ देने लगेगा। सुनकर दोस्तों आप खुद चौंक जाएंगे कि ये आपके फ़ोन का पुराना स्पीकर है जो इतना तेज आवाज़ दे रहा है। आपको कोई भी नया स्पीकर लगवाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ तीन सेटिंग अपने फ़ोन के स्पीकर के अंदर करना है। उसके बाद आप खुद देखेंगे दोस्तों कितना तेज दोस्तों आपके फ़ोन का ये स्पीकर जो है आवाज़ देने लगेगा। तो उसके लिए बस आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहना है। तो आइए दोस्तों मैं आपको तीन सेटिंग बता देता हूं जिसे दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के स्पीकर में कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का ये जो स्पीकर है जो एकदम कम आवाज़ दे रहा है, एकदम स्लो आवाज़ दे रहा है, वो एकदम डीजे जैसा आवाज़ देने लगेगा। सुनकर दोस्तों आप चौंक जाएंगे। अब वो तीन सेटिंग के बारे में दोस्तों मैं आपको बताऊं उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, क्योंकि आपका एक लाइक हमें वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और हम आपके लिए बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाते हैं, तो प्लीज़ यार एक लाइक कर दिया करो। अब आइए दोस्तों मैं आपको तीन खुफिया सेटिंग के बारे में बता देता हूं जिससे आपके फोन के स्पीकर की जो आवाज़ है वो कई गुना जो है बढ़ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फोन का जो मेन सेटिंग है इसे ओपन कर लेना है। और मेन सेटिंग को ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे की तरफ चले आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको साउंड एंड वाइब्रेशन करके एक सेटिंग देखने को मिलेगा, इसे आपको ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे एकदम चले आना है, एकदम नीचे लास्ट में। ठीक है, यहाँ पर आपको सुपर ऑडियो करके एक सेटिंग देखने को मिलेगा, तो इसे आपको ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करेंगे तो ये दोस्तों कई लोगों के फ़ोन में ना मतलब कि म्यूजिक पर सेट होगा, गेम पर सेट होगा या फिर मूवीज़ पर सेट होगा, किसी ना किसी पर ये सेट होता है। ठीक है, तो इसे आपको कर देना है स्मार्ट पर सेट। स्मार्ट पर सेट कर देंगे तो जब भी दोस्तों आप मूवी देखेंगे ना तो मूवी जैसा आवाज़ आएगा आपके फ़ोन के स्पीकर से, और जब भी दोस्तों आप गेम खेलेंगे तो गेम जैसा लाउड जो है साउंड आएगा, और जब आप म्यूजिक सुनेंगे तो उस प्रकार का साउंड आएगा। ठीक है, तो ये सबसे पहला सेटिंग दोस्तों आपको ये अपने फ़ोन के अंदर कर लेना है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है, अगर आपके फ़ोन के अंदर नहीं दिया गया है तो भी दोस्तों आपको क्या करना है वो सब मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर ये आपके फ़ोन के अंदर दिया गया है तो इसे आपको स्मार्ट के ऊपर सेट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। ठीक है, पूरा का पूरा आपको यहाँ से बैक आ जाना है मेन सेटिंग के अंदर। अब मैं आपको दूसरा सेटिंग बताऊंगा जो कि दोस्तों आपके फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन के अंदर दिया गया है। बहुत से लोगों को पता होगा दोस्तों डेवलपर ऑप्शन एक ऐसा सेटिंग है जिसके अंदर हमारे फ़ोन के बहुत सारे खुफिया सेटिंग होते हैं। तो आपको एक सेटिंग करना है जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर में जो भी बोल सकते हो प्रॉब्लम होगा, जो भी इश्यू होगा, वो फिक्स आउट हो जाएगा और काफ़ी लाउड साउंड आएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए आपको एकदम नीचे आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा एक सेटिंग जो कि एडिशनल सेटिंग नाम से होता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ वो सेटिंग कहाँ पर है। ओके, सिस्टम सेटिंग नाम से है हमारे फ़ोन के अंदर। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट में डेवलपर ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसे आपको ओपन कर लेना है। अब इसके अंदर दोस्तों आपको एकदम नीचे की तरफ चले आना है। जैसे दोस्तों आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये सेटिंग दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर बंद होगा तो इसे आपको ऑन कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है, तो आपको यहाँ से ऑन कर देना है। ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल सेटिंग है जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, तो आपको यहाँ से ये ऑन कर देना है। ये ऑन करने के बाद आपको बैक कर देना है। अब हमारे फ़ोन के अंदर दोस्तों दो सेटिंग हो चुका है। अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ तीसरे नंबर का सेटिंग, जिससे 500 गुना दोस्तों आपके फ़ोन का जो आवाज़ है वो तेज हो जाएगा। तो उसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। अब इस ऐप को कैसे आप डाउनलोड करेंगे वो भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें इस ऐप को ओपन कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इस प्रकार से ये परमिशन मांगेगा तो आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। अब ऊपर दोस्तों आप देखेंगे तो ये बूस्टर जो है ऑन नहीं होगा, तो सबसे पहले आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद सबसे पहले दोस्तों ध्यान से देखना, कई लोग यहाँ पर गलती कर जाते हैं, फिर फोन के स्पीकर जो है खराब हो जाता है, फिर मुझे comment करके बोलते हैं। तो इसीलिए बोलूंगा ये पॉइंट आप ध्यान से सुनना जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, कैसे आपको इसे यूज करना है, ठीक है। तो सबसे ऊपर दिया गया है 125%। तो सबसे पहला काम दोस्तों आपको क्या करना है, 125% पर सेट करना है। 125% पर सेट करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को एक दो गाने बजाकर यूज़ करना है कि कितना ज़्यादा आपके फ़ोन की स्पीकर की वॉल्यूम बढ़ी है, कितना ज़्यादा आवाज़ बढ़ा है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा भी नहीं बढ़ा है, एकदम फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है, तो दोस्तों आपको इसे कर देना है 150% पर, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और फिर से दोस्तों आपको गाना बजाना है और चेक करना है कि कितना आपके फ़ोन का जो है साउंड बढ़ा है। अगर आपको लगता है कि बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है तो आपको इससे ऊपर नहीं जाना है, लेकिन अगर लगता है कि यार थोड़ा सा भी नहीं फ़र्क दिख रहा है, वैसे का वैसे ही है, तो आपको इसे 175% पर सेट करना है, ठीक है। अब इतना पर सेट करने के बाद अगर आपके फ़ोन का आवाज़ एकदम डीजे जैसा हो गया है तो इससे ऊपर आपको नहीं जाना है। अगर आपको लगता है कि अभी भी कम है तो ऐसे में दोस्तों आपको मैक्स के ऊपर सेट कर देना है, ठीक है। आप यहाँ पर देख लीजिए। इसी प्रकार से दोस्तों आपको लेवल वाइज यहाँ पर काम करना है, डायरेक्टली मैक्स पे सेट नहीं करना है, डायरेक्टली 175% पर सेट नहीं करना है, स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर काम करना है, तभी जाके दोस्तों आपके फ़ोन का जो आवाज़ है वो एकदम बढ़ जाएगा और उसके साथ साथ स्पीकर को कोई भी नुकसान नहीं होगा और आपके फ़ोन का स्पीकर नया का नया रह जाएगा, समझ रहे हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पर मैंने बताया है जिसे आपको ध्यान से कर लेना है।
ये सभी सेटिंग होने के बाद यहाँ पर दिया है auto start booster on device reboot, तो इसे आपको ऑन कर देना है ताकि अगर आप अपने डिवाइस को रिबूट करें तो ऑटोमेटिकली दोस्तों ये बूस्ट कर दे आपके फ़ोन के स्पीकर को, ताकि जो आवाज़ है वो एकदम पहले के मुकाबले डीजे जैसा ही आता रहे। समझ गए? तो ये सभी सेटिंग आपको यहाँ पर कर लेना है। अगर आपके फ़ोन के अंदर पहला दूसरा सेटिंग नहीं मिलता है तो ऐसे में सिर्फ इसी सेटिंग को कर लेंगे तो भी दोस्तों आपके फ़ोन का जो आवाज़ है वो कई गुना ज़्यादा जो है बढ़ जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि आखिर इस ऐप को आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो हमारे फ़ोन का जो प्ले स्टोर है हम इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर सर्च कर लेना है वॉल्यूम प्लस। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद जैसे जैसे मैंने बताया वैसे वैसे आपको सेटअप कर लेना है। फिर दोस्तों आपके फ़ोन का जो आवाज़ है वो कई गुना ज़्यादा जो है बढ़ जाएगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.